Hello to all students. Students, हम लोग स्थिर उद्दीपक विधि या Constant Stimuli Method किसे कहते हैं और इस मेथड के द्वारा निरपेक्ष दहलीय या एब्सोल्यूट थ्रेशोल्ड का मापन किस प्रकार किया जाता है, इसका अध्ययन कर चुके हैं। आज के अध्याय में विद्यार्थियों, भिन्नता सीमांत का मापन या measurement of differential threshold with constant stimuli method और स्थिर उद्दीपक विधि द्वारा भिन्नता सीमांत का मापन किस प्रकार किया जाता है, इसका अध्ययन हम करेंगे। विद्यार्थियों, इस विधि द्वारा जब हम DL का मापन करते हैं तो इसमें सबसे पहले हम कुछ परिवर्तीय उद्दीपक और साथ ही साथ एक स्टैंडर्ड उद्दीपक चुनते हैं। जो परिवर्तीय उद्दीपक हम चुनते हैं उसमें से कुछ परिवर्तीय उद्दीपक, मान लीजिए तीन या चार परिवर्तीय उद्दीपक जो होंगे वो स्टैंडर्ड से कम मूल्य वाले होंगे और कुछ परिवर्तीय उद्दीपक स्टैंडर्ड से ज़्यादा मूल्य वाले होंगे। और जब भी स्टैंडर्ड से ज़्यादा मूल्य वाले उद्दीपकों को प्रयोज्य के सामने प्रस्तुत किया जाता है तो प्रयोज्य हमेशा इन उद्दीपकों के लिए ज़्यादा मूल्य की अनुक्रिया देता है। इस प्रकार जब हम परिवर्तीय उद्दीपक और स्टैंडर्ड उद्दीपक चुन लेते हैं तो परिवर्तीय उद्दीपकों को या तुलनीय उद्दीपक को, जिसे हम कंपैरेबल स्टिमुलस भी कहते हैं, को प्रत्येक प्रयास, प्रयास में स्टैंडर्ड के साथ या स्टैंडर्ड उद्दीपक जो है उसके पहले या उस स्टैंडर्ड उद्दीपक प्रस्तुत करने के बाद हम इन तुलनीय उद्दीपकों को प्रयोज्य के सामने प्रस्तुत करते हैं। और जो तुलनीय उद्दीपक या परिवर्तीय उद्दीपक हम स्टैंडर्ड के साथ प्रस्तुत करते हैं, उनका क्रम हमेशा अनियमित या रैंडम ऑर्डर में होता है। प्रयोज्य को जब स्टैंडर्ड और तुलनीय उद्दीपक की तुलना करनी होती है तो तुलना करके प्रयोज्य को ये बताना होता है कि जो तुलनीय उद्दीपक है वह स्टैंडर्ड की अपेक्षा हल्का है, भारी है अथवा बराबर है, और प्रयोज्य की हल्का, भारी या बराबर की अनुक्रियाओं को हम चिन्हों द्वारा नोट करते हैं और हल्के के लिए हम माइनस का निशान लगाते हैं, भारी के लिए हम प्लस का और बराबर के लिए हम इक्वल टू का चिन्ह लगाते हैं और प्रयोज्य की जो अनुक्रिया है उसको नोट किया जाता है। विद्यार्थियों, जब भी प्रयोज्य अनुक्रियाएँ देगा DL के मापन के लिए, उस वक्त जो अनुक्रिया हम नोट करेंगे उनको दो प्रणालियों द्वारा नोट किया जा सकता है। पहली प्रणाली में हम प्रयोज्य को तुलनीय उद्दीपक और स्टैंडर्ड उद्दीपक की तुलना के लिए अधिक से अधिक दो अनुक्रियाएँ करने के लिए कह सकते हैं। तो पहली अनुक्रिया में वो कह सकता है कि यह हल्का है या कम भारी है। उसी प्रकार दूसरी अनुक्रिया में वो कह सकता है यह भारी है या स्टैंडर्ड से अधिक है। दूसरी प्रणाली में प्रयोज्य को जब तुलनीय उद्दीपक और स्टैंडर्ड उद्दीपक की तुलना करने के लिए कहा जाता है तो उस वक्त प्रयोज्य जो है वो अपनी अनुक्रियाएँ तीन तरह से कर सकता है। पहली अनुक्रिया में वो कह सकता है कि यह हल्का है, दूसरी अनुक्रिया में वो ये कह सकता है कि यह भारी है और तीसरी अनुक्रिया में वह उसे बराबर बता सकता है। विद्यार्थियों, जो DL का मापन है जिसका हमने अभी अध्ययन किया, उसे हम और स्पष्ट रूप से समझने के लिए एक उदाहरण द्वारा किस प्रकार कक्षा में प्रयोग होते हैं जिससे कि भिन्नता सीमांत ज्ञात करवाया जाता है, उसमें हम कुछ भार या वेट्स का प्रयोग करते हैं। जैसे विद्यार्थियों, यदि हम भारों की भिन्नता सीमांत ज्ञात करने में नौ तुलनीय भार लेते हैं, जैसे कि हमने लिया 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76 और 78 ग्राम के भार, और इसमें हमने यदि 70 ग्राम का भार को स्टैंडर्ड रखते हैं और इस प्रयोग में जब हम प्रयोज्य के सामने स्टैंडर्ड जो कि 70 ग्राम्स का भार है उसे प्रस्तुत करते हैं तो प्रयोज्य को हम ये कहेंगे कि उसे 70 ग्राम के इस भार को अपने अंगूठे और मध्य की उंगली की सहायता से उठाना है और उठाकर उसे वापस रख देना है। इसके बाद जो तुलनीय भार होगा, चाहे वो हम 62 दें या 64, जैसे मान लीजिए हमने 68 दिया और उसे कहा कि उसे भी उसी तरीके से उठाकर वापस रखना है और फिर यह बताना है कि जो तुलनीय भार जो हमने यहाँ पर 68 लिया वह स्टैंडर्ड यानी कि 70 से भारी है, बराबर है अथवा हल्का है। विद्यार्थियों, जब हम ये भार प्रयोज्य को तुलना करने के लिए उठाने को कहते हैं और अनुक्रिया करने के लिए कहते हैं, उस वक्त हम उन्हें यह नहीं बताते कि यह भार कितने ग्राम्स का है। और जब प्रयोज्य इसकी तुलना करेगा तो उसके द्वारा दी गई अनुक्रिया को नोट कर लिया जाता है। इन सभी तुलनीय भारों को प्रयोज्य के सम्मुख प्रस्तुत करने के लिए यह आवश्यक है कि यह अनियमित क्रम में प्रयोगकर्ता द्वारा प्रयोज्य के सामने प्रस्तुत किया जाए। ज़्यादातर जो यह तुलनीय भार होते हैं, जो हम स्टैंडर्ड के साथ प्रयोज्य के सामने प्रस्तुत करते हैं, ये सारे तुलनीय भार कम से कम दस बार स्टैंडर्ड के साथ प्रस्तुत किए जाने चाहिए। जितनी ही अधिक बार इनको प्रस्तुत किया जाएगा, उतना ही अच्छे से डीएल की गणना हो पाएगी। इस विधि द्वारा प्राप्त आंकड़ों से डीएल की गणना की जा सकती है और डीएल को ज्ञात करने के लिए कई प्रणालियाँ हैं और इन सभी प्रणाली में डीएल का मापन उच्चतर भिन्नता सीमांत या अपर डीएल तथा निम्नतम भिन्नता सीमांत या लोअर डीएल को माप करके किया जाता है। तो विद्यार्थियों, इस अध्याय में आपको ये स्पष्ट हो गया होगा कि स्थिर उद्दीपक द्वारा भिन्नता देहली का मापन किस प्रकार किया जाता है।